ये थाईलैंड के दो प्रेमी और प्रेमिका की love story है। दोनों एक दूसरे के संपर्क में लगभग 10 साल तक थे। थाईलैंड की यह प्रेम कहानी तब भयानक रूप ले ली, जब एक्स बॉयफ्रेंड ने थाईलैंड की महिला कनोक वैन से ब्रेकअप करना चाहा। ब्रेकअप गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए काफी पेनफुल और आघातपूर्ण होता है। जब ब्रेकअप होता है तो प्यार का रूप कैसे बदलता है, आप यहाँ देख सकते हैं। थाईलैंड के ये महिला और पुरुष एक दूसरे को काफी दिन से प्यार करते थे। जब पुरुष ने महिला के साथ रहने और मिलने जुलने से मना किया तो थाईलैंड की यह महिला काफी दुखी हो गई। थाईलैंड की यह महिला अपने एक्स बॉयफ्रेंड को गिफ्ट में ट्रिमूव बाइक दी थी, जिसकी कीमत वन मिलियन बाट यानी तेईस लाख रुपए थी। जब महिला को लगा उसका एक्स बॉयफ्रेंड उसके साथ धोखा कर रहा है, तो कनोक वैन बीच सड़क पर गाड़ी पर ज्वलनशील पदार्थ छिड़क कर जला दी। उसके बाद वहां से निकल गई। घटना स्थल के पास कुछ और भी बाइक चपेट में आ गए थे। इस घटना को श्रीनकारिनविरो यूनिवर्सिटी प्रसानमित डेमोन्स्ट्रेशन स्कूल के थर्ड फ्लोर की पार्किंग पर अंजाम दिया गया। गनीमत है, कोरोना महामारी के दौरान बच्चे ऑनलाइन क्लास घर से ही कर रहे थे, नहीं तो बच्चे भी चपेट में आ सकते थे। बहरहाल श्रीनकारिनविरो यूनिवर्सिटी प्रसानमित डेमोन्स्ट्रेशन स्कूल के किसी भी छात्र को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा है। डन इंडिया रिपोर्ट के मुताबिक थाईलैंड की पुलिस ऑफिसर मोंकर थनोमजाई ने कहा, ये प्रेमिका उसी स्कूल एम्प्लॉय की थी। थाईलैंड की पुलिस ने वां को सीसीटीवी की हेल्प से गिरफ्तार कर लिया है और पूछताछ कर रही है। थाईलैंड को ये प्रेम प्रसंग वाली घटना सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो गई, जिसको देखकर लोग हैरान हैं। आखिर एक गर्लफ्रेंड ऐसा कैसे कर सकती है? वो अपने ही द्वारा दिए गए उपहार को जलाकर क्यों नष्ट कर दी? क्या ऐसा करना उचित?